lambi bahu vs moti bahu. अमित की शादी प्रिया नाम की एक लंबी लड़की से होती है और उसके भाई सुमित की शादी रितिका नाम की एक मोटी सी लड़की से हो जाती है। अमित और सुमित उन दोनों से जरा भी प्यार नहीं करते क्योंकि उनकी शादी बिना उनकी मर्जी से हुई थी। लेकिन सास उन्हें बहुत मानती थी और हमेशा अपनी बेटियों की तरह ध्यान रखती थी। एक दिन दोनों बहुओं को देखने सास की कुछ सहेलियां नीलम और सुनीता आती है।
अरे जरा बहुओं को तो बुलाओ, हम भी तो तुम्हारी नई बहुएं देखें। हाँ, शादी में तो अच्छे से देख नहीं पाए तो सोचा आज घर आकर देख ले। हाँ अभी बुलाती हूँ। अरे बहू, जरा इन सब के लिए चाय पानी लेकर आओ।
तभी वहां प्रिया हाथ में चाय लेके आती है। सास की सारी सहेलियां उसे ऊपर तक देखते देखते नीचे गिर जाती हैं।
अरे बाप रे, ये कौन सा जानवर लेकर आई है? शहर में इतनी सारी सुंदर सुंदर लड़कियां हैं और तुझे ये पसंद आई? खबरदार जो मेरी प्यारी बहू को कुछ बोला तो। अच्छा अच्छा सॉरी, अब नहीं बोलेंगे। अपनी दूसरी बहू को तो बुलाओ, वो जरूर इससे अच्छी होगी। रितिका बेटा, जरा तुम भी आओ, ये भी तुम्हारी माँ जैसी हैं, आकर इनका आशीर्वाद लो।
तभी वहां जोर जोर से धरती हिलने लगती है।
अरे भागो भागो, भूकंप आ रहा है। अरे ये भूकंप नहीं, मेरी बहू रितिका आ रही है।
तभी वहां मोटी सी रितिका आ जाती है और सबको नमस्ते करती है।
अरे एक जिराफ कम थी क्या जो एक हाथी भी लेकर आई है? चिड़ियाघर खोलने का इरादा है क्या तेरा? हाँ बहन सही बोली, अब से मैं बच्चों को लेके यहीं आ जाया करूंगी, कम से कम चिड़ियाघर का पैसा तो बचेगा।
सास तभी एक झाड़ू उठाती है और अपनी दोस्तों को मारने लगती है।
खबरदार जो मेरी बहुओं को कुछ कहा तो, ये जैसी भी है मेरी बहुएं हैं, मैं इनके खिलाफ एक शब्द भी नहीं सुन सकती। ये जैसी भी हैं, है तो मेरी बेटी जैसी ना। अरे भागो भागो, ये तो पागल हो गई है, बहू के प्यार ने इसे पागल बना दिया है।
फिर वहां से सास की सारी सहेलियां भाग जाती है। तभी रितिका और प्रिया सास के पैर पकड़ लेती है।
हमें नहीं पता था माँ जी कि आप हमसे इतना प्यार करती हैं। अरे बहू, तुम ही तो मेरी सब कुछ हो, मेरे बाद तुम लोगों को ही ये घर चलाना है।
फिर एक दिन उनके शहर में एक बड़ा सा मेला लगा हुआ होता है।
अमित बेटा, सुमित बेटा, जल्दी आओ, कहाँ मर गए?
अरे हाँ माँ, क्यों चिल्ला रही हो?
बेटा, हमारे शहर में मेला लगा है, चलो ना सब मिलके मेला देखने जाते हैं। झूला झूलेंगे, चाय पकौड़े खाएंगे, खूब मौज मस्ती करेंगे।
अरे आप भी ना माँ, इतनी बड़ी हो गई और फिर भी आपका बचपना नहीं गया। तभी सास रितिका और प्रिया को आवाज देती है।
अरे बहू, जल्दी जल्दी आओ, हमें मेला देखने चलना है।
अरे माँ, ये दोनों भी जाएँगी क्या हमारे साथ?
हाँ तो ये बहुएँ हैं मेरी और उससे पहले बीवी है तुम्हारी, ऐसे कैसे नहीं चलेंगी?
अरे माँ, इनके साथ जाने में हमें बहुत शर्म लगती है, लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं। हाँ माँ, ऑफिस में भी सब मेरा मजाक बनाते हैं कि कैसी बीवी को शादी करके लाया है, एक वाइपर है तो दूसरी आटे की बोरी। ये सुनकर दोनों बहुएं बहुत दुखी हो जाती हैं।
माँ जी, अगर हमारी वजह से इनका मजाक बनता है तो आज के बाद हम इनके साथ कभी नहीं जाएंगे। हाँ माँ जी, मैं तो अपने घर चली जाती हूँ। तुम दोनों को कहीं जाने की जरूरत नहीं है, देखती हूँ कैसे नहीं ले जाते मेले में तुम दोनों को।
फिर सास के बहुत बोलने पर सब मेले में जाने को तैयार हो जाते हैं। मेले में जाते ही सब लोग रितिका और प्रिया का मजाक उड़ाने लगते हैं। अरे देखो देखो, हाथी और जिराफ एक साथ घूम रहे हैं। माँ, मैंने कहा था ना इनको मत साथ लेके आओ, अब जिसका डर था वही हो रहा है।
बोलने दो, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। <laughs> गाना गाते गाते चलो मेरे साथ।
फिर वो लोग मेले में जाते हैं और इधर उधर घूमने लगते हैं। तभी वहां पे एक आतंकवादी एक झूले के नीचे बॉम्ब लगाकर भागने लगता है और भागते भागते रितिका और प्रिया के सामने आ जाता है। तब प्रिया अपने लंबे हाथों से उसे पकड़ लेती है और भारी भरकम रितिका उसके ऊपर बैठ जाती है। अरे मर गया रे, कोई हटाओ इसको, आज के बाद कोई भी बुरा काम नहीं करूंगा, बस एक बार मेरी जान बच जाए। तभी वहां पुलिस आ जाती है और दोनों का बहुत शुक्रिया करती है। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी वजह से ही ये खूंखार आतंकवादी पकड़ा गया। इसके ऊपर एक करोड़ का इनाम भी था जो आप लोगों को मिलेगा।
अरे वाह बेटा, तुमने तो देश का और मेरा नाम रोशन कर दिया।
तभी वहां झूले के नीचे बॉम्ब फट जाता है और सारे लोग झूले से गिरने लगते हैं। अरे ये क्या हुआ, जल्दी से फायर ब्रिगेड को बुलाना होगा। तब प्रिया बिना कुछ सोचे वहां जल्दी से भाग के जाती है और सबको अपने लंबे लंबे हाथों से ऊपर से नीचे उतारती है और सब लोग सुरक्षित झूले से नीचे आ जाते हैं। फिर वहां खड़े सारे लोग जोर जोर से तालियां बजाने लगते हैं और दोनों की बहुत तारीफ करते हैं।
देखा बेटा, आज मेरी बहुओं की वजह से इन लोगों की जान बच पाई।
हाँ माँ, आपने सही कहा, मुझे मेरी गलती का एहसास हो गया है। आज के बाद कोई कुछ भी बोले, लेकिन हम दोनों इनको बहुत प्यार करेंगे। वी लव यू डियर भाभी और माय डार्लिंग। इसके बाद दोनों बहुओं को शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है और पूरे शहर में लोग उनकी बहुत इज्जत करते हैं और सब मिलके हंसी खुशी रहने लगते हैं। तो देखा आपने कैसे दूसरों को दिखने वाली कमी किसी की शक्ति बन जाती है। इसलिए कभी भी किसी का मजाक नहीं बनाना चाहिए। इस वीडियो को लाइक करके शेयर करें और आने वाली वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। <laughs> Bye bye.